जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम व्रत कथा सुनेंगे अपरा एकादशी की। अपरा एकादशी को अचला एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की एकादशी को अपरा एकादशी कहा जाता है। इस दिन व्रत करने से अपार धन और सौभाग्य समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस व्रत का महत्व इतना है कि इस दिन व्रत रखने वाला दुनिया भर में प्रसिद्धि पाता है, सभी तरह के पापों और कष्टों से मुक्त हो जाता है। अपरा एकादशी व्रत में भगवान त्रिविक्रम की विधि विधान से पूजा की जाती है। भगवान त्रिविक्रम में भगवान विष्णु, भगवान विट्ठल और बालाजी के दर्शन होते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस व्रत का व्रत करने से समस्त पापों और कष्टों का निवारण होता है। अपरा एकादशी का महत्व। अपरा एकादशी का व्रत करने से वही फल प्राप्त होता है जो फल तीनों पुष्कर में कार्तिक पूर्णिमा को स्नान करने, गंगा तट पर पिंडदान करने से प्राप्त होता है। कहा जाता है कि जो व्यक्ति इस व्रत को विधि विधान से करता है वह सब पापों से मुक्त होकर भगवान विष्णु की सेवा के लिए उनके लोक में हमेशा के लिए चला जाता है और बंधन से छूटकर विष्णु लोक को जाता है। अपरा या अचला एकादशी व्रत कथा। प्राचीन काल में महीध्वज नामक एक धर्मात्मा और दयालु राजा था। उसका छोटा भाई वज्रध्वज उससे ईर्ष्या करता था। एक दिन उसने अपने बड़े भाई की हत्या कर दी और उसके शव को एक पीपल के पेड़ के नीचे दफना दिया। इस अकाल मृत्यु के कारण महीध्वज प्रेत बन गया और आसपास के लोगों को परेशान करने लगा। एक दिन धौम्य ऋषि वहां से जा रहे थे, तभी उन्होंने उस प्रेत को देखा और अपने ज्ञान चक्षु से उस प्रेतात्मा के जीवन से जुड़ी जानकारी प्राप्त कर ली। प्रेत की परेशानी को दूर करने के लिए उसे परलोक विद्या दी। इसके बाद राजा महीध्वज को प्रेत योनि से मुक्ति के लिए धौम्य ऋषि ने स्वयं अपरा एकादशी का व्रत रखा। उस व्रत से जो भी पुण्य धौम्य ऋषि को प्राप्त हुआ वह सारा पुण्य उन्होंने राजा महीध्वज को दे दिया। पुण्य के प्रताप से राजा महीध्वज को प्रेत योनि से मुक्ति मिल गई। इसके लिए राजा ने धौम्य ऋषि को सप्रेम धन्यवाद देकर भगवान विष्णु के धाम वैकुंठ को चले गए। यह थी अपरा एकादशी व्रत की कथा। अब जानते हैं इसकी व्रत विधि। इस दिन श्रद्धालु पूरे दिन व्रत रखकर शाम को भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करते हैं, उनसे अपने पापों का प्रायश्चित करते हैं। सच्चे मन से व्रत और पूजा करने से मन चाहे फल की प्राप्ति होती है और सभी गलतियां भी माफ़ हो जाती है। इस दिन सुबह जल्दी उठकर घर की साफ सफाई करें, स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें और व्रत का संकल्प लें। भगवान विष्णु की प्रतिमा के सामने दीपक जलाएं। इसके बाद उन्हें पांच फल और फूल चढ़ाएं। पूजा में तुलसी के पत्ते रखना ना भूलें, नहीं तो पूजा संपन्न नहीं होगी। पूजा के बाद एकादशी की व्रत की कथा अवश्य सुने और सुनाएं। एकादशी के दिन चावल का सेवन ना करें। यदि आप व्रत नहीं भी करते हो तो इस व्रत की कथा हमें अवश्य सुननी चाहिए।
अपरा एकादशी पर भगवान को पूजा में चावल के स्थान पर तिल अर्पित करें। शाम को सोए नहीं, अधिक से अधिक समय भगवान के मंत्रों का जाप करें। तुलसी के साथ भगवान को भोग लगाएं। रात्रि में जागरण करते हुए भजन करें और ब्रह्मचर्य का पालन करें। अपरा का अर्थ है अपार। इस दिन व्रत रखने से अपार पुण्य मिलता है और सभी पापों से मुक्ति मिलती है, इसलिए इसे अपरा एकादशी कहते हैं। इस व्रत को करने से ना सिर्फ भगवान विष्णु बल्कि माता लक्ष्मी जी भी प्रसन्न होती है और भक्त का घर धन धान्य से भर देती हैं। इस दिन व्रत रखने से माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि सदैव हम पर बनी रहती है और इस व्रत को करने से मनुष्य को प्रेत योनि के कष्ट नहीं भुगतने पड़ते हैं। तो यह थी अपरा एकादशी व्रत कथा, उसका महत्व एवं पूजन विधि। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ उसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।